तो गाईज आज के वीडियो में एक छोटा सा पिक्निक का सेट अप लगाया है और यह सेट अप बहुत दूर से इलेक्टिसिटी लेकर आ रहा है पोल से इलेक्टिक पोल से लगभग लगभग 400 या फिर 500 मीटर होगा हम लोग ने यह पर 9 कोईल तार लगाया है यहाँ पर तो सो बॉक्स में हमारा 200 वाट का स्पीकर है इसलिए लॉंग थ्रो काफी अच्छा है बेस थोड़ा सा कम है ठीक है और एम्प्लिफायर जो है साहे 300 वाट का एम्प्लिफायर है उसका टेस्टिंग का भी वीडियो आई बटन में मिल जाएगा यहाँ पर जगात थोड़ा सा देख लीजिए टिकनिक स्पोर्ट है यह और यहाँ पर हम लोगों को जनेटर लगाना चाहिए था लेकिन पार्टी ने ज्यादा पैसे जो नहीं देना चाहते थे इस वाज़े से हम लोगों ने इलेक्टिसिटी ही लागाया और इलेक्टिसिटी बहुत ही दूर से आया था बॉक्स की पीछे की साइड जो रसता है उदर से आप लोग देख सकते हैं वहाँ से हमने लाइन दिया है तो हम लोगों ने यह पर पैरलल में कनिक्शन किया है देखिए यह पर दिखा देता हो अम्प्लिफायर से एक तार वापन लगा और वासे वापन लग गया है तो पैरलल में कनिक्शन हो गया यह हमारा वैन देख सकते है जनेरेटर का वैन है तो आप लोगों सोड़ा सा टेस्टिंग दिखा देता हूँ कर दोगों सोड़ा के तार वैन देखंग अल्टिंग अन्तिय घर्णあり से ऺंड़ार से वाह लीट गृटीं अन्तियो क्यों खे लोगों जो आदा थे corresponds तो इसी बात की है कि हमारा सेटप देखिए वहाँ पर बज रहा है और यह वैर जो अच्छा पर फट जाएगी हमारी तो आप लोगो थोरा सथ दिखा देता हूं देगे वह उधर से और भी धूर है चलिए दिखाता हूं आपको एक एक करके कि यह वह वर गया है अब देख सकते हैं इसे दो दूर में कुछ घर है देख सकते हैं क्या थे देख सकते हैं अधर दो यह का लाइन लेकर आए लेक्रिस्टी है वह बहुत दूर है बहुत दूर आपको पार्णों को वह लगया तो वह इससक्ते हैं अधर से बहुत दूर वह लॉड़ी के वहां से लोग लाइन लेकर आया है अधर दिखा देता हूँ आपको अधर अधर से आप देख भी नहीं सकते कि इधर एक पिकनिक भी अभी चल रहा है देखकर समझ भी नहीं सकते आप ठट जाएगी यार अधर देखकर दो